बड़ा मामूली सा शब्द है गृहिणी, पर इसका अर्थ बहुत गहरा है। सारा घर जिसका ऋणी हो वही गृहिणी कहलाती है। नमस्कार मेरे प्रिय दोस्तों और दर्शकों, मैं हूं मोहित kamal shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 17 मार्च के इस विशेष एपिसोड में आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। तारीख 17 march 2023 है और दिन शुक्रवार का है। आज के विशेष उपाय में नवरात्रि व्रत क्या है, कैसे आपको करना चाहिए, ये इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। पंचांग की बात करते हैं, संवत दो का चैत्र कृष्ण पक्ष चल रहा है। दशमी तिथि है दोपहर के दो बजे छह मिनट तक और उसके बाद में एकादशी तिथि आरंभ होगी। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहेगा, वहीं धनुराशि का चंद्रमा सुबह के दस बज के अट्ठारह मिनट तक है, जिसके बाद में मकर राशि का चंद्रमा हो जाएगा। आज राहु काल का समय सुबह के साढ़े दस बजे से लेके बारह बजे तक है और शुभ चौघड़िया मुहूर्त आज के दिन आपको दो बार मिलेगा। सबसे पहले सुबह के समय में आठ बज के उन्नीस मिनट से साढ़े दस बजे तक और दूसरा मुहूर्त आपको दोपहर के समय मिलेगा बारह बज के उनपचास मिनट यानी कि ट्वेल्व फोर्टी नाइन पी एम यहां से लेके दो बज के उन्नीस मिनट तक। पूर्व और दक्षिण दिशा में यात्राएं आपके लिए शुभ और लाभकारी सिद्ध होंगी, तो वहीं पश्चिम और नैऋत्य दिशा में संघर्ष छिपी होगी। जौ का उपयोग अगर आप करते हैं पश्चिम या नैऋत्य दिशा में ट्रैवल करते समय तो आपके लिए तो भी यात्रा बेहतर बन सकती है। फिर बात आती है सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की, तो आपको साथ मिल रहा है संख्यापाश योग का, शश महापुरुष योग का, गज केसरी योग का, कल्पद्रुम योग का, पर्वत योग और नीच भंग राजयोग का। आप मुंबई में रहते हैं या पुणे में रहते हैं तो ध्यान से सुनिएगा कि 17, 18 मुंबई और 19 तारीख को पुणे और 20 तारीख को फिर से मुंबई। आप सभी से मिलने के लिए हम आ रहे हैं। अगर आपकी कोई समस्या है जिसका आप समाधान खोज रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं और व्यापार खोलने का सोच रहे हैं, शादी की उम्र हो गई है पर शादी हो नहीं रही है, ऐसी कोई भी समस्या है तो उसके लिए समाधान आपकी स्वयं की कुंडली है। अपनी कुंडली के साथ में kundali vishleshan करवाने के लिए अगर आप हमारे पास में आते हैं तो आपको आपके सभी सवालों के संपूर्ण जवाब और उपाय मिल सकते हैं। यहां पर आपको लिख करके उपाय दूंगा, यह भी चीज बता देता हूं।
अब यह आपके ऊपर निर्भर करता है कि क्या आप अपना kundali vishleshan करवाना चाहते हैं एक एक्सपर्ट से जो प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस भी आपको बताएंगे, या आप जिस संघर्ष के साथ में गुजर रहे हैं उसी संघर्ष के साथ में गुजरते रहना चाहेंगे। निर्णय आपका है, समाधान मेरा है। चलिए अब बात करते हैं आज के राशिफल की। शुरुआत करूंगा मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि भाव से टेंथ हाउस में चंद्रमा है, विपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आज आपके लिए 70% पॉजिटिव है। चाहे हम नेम और फेम की बात करें, यहां पर गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट जो भी करते हैं उनके पेमेंट रिलीज करने की बात करें, काम के अंदर सफलता और अच्छी कमाई की बात करें, ये सभी चीजें आज के दिन प्राप्त जरूर होंगी। घर में मेहमानों के आने से या तो फिर मेहमानों के घर जाने से, दूसरों के घर, दोस्त रिलेटिव्स के घर जाने से बहुत ही ज्यादा खुशी का अनुभव भी होगा। तो यहीं पर यह भी देखने को मिलेगा कि हर चीज बड़ी आसानी से पूरी हो रही है। पर जो भी प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करते हैं, प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं, तो इनको आज के दिन कुछ प्रॉब्लम्स का सामना करते हुए फिर आगे बढ़ने के जरिए मिलेंगे या तो फिर रास्ते मिलेंगे। अचानक से बदलाव जो है वो कहीं ना कहीं घबराहट आपके अंदर उत्पन्न करेगा, पर समय रहते हुए सूझबूझ के साथ में अगर आप समय इस चीज को वापस ट्रीट करते हैं या तो फिर आगे बढ़ते हैं तो ये देखने को जरूर मिलेगा कि जो घबराहट थी वो सिर्फ चेंज से थी और कुछ भी नहीं। हेल्थ वाइज कोई प्रॉब्लम आज के दिन नहीं देखने को मिलेगी। तो वहीं घर परिवार को लेकर के शाम के समय में कहीं मंदिर या तो फिर जाना ऐसी जगह पे हो जहां पे आध्यात्मिकता है, कहीं भजन संध्या में जाना हो, तो शानदार पॉजिटिविटी आज के दिन आपको देखने को जरूर मिलेगी। आज बेज कलर यानी कि क्रीमिश कलर जिसे कहते हैं, लाइट कलर्स अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत शुभ साबित होगा। तो वहीं शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर 1। अब बात करते हैं वृषभ राशि की, तो आपके लिए नाइन्थ हाउस का चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ, तो अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 67% यहां पर सपोर्ट की है। यहां पर यह कहूंगा कि नेम ऑफ फेम की प्राप्ति होगी तो कमाई भी अच्छी होगी, पर कंफ्यूजन ज्यादा रहेगा। कोई हिसाब करना है उसमें गलतियां उत्पन्न होती हुई नजर आएगी। तो वहीं किसी का पेमेंट आपको रिलीज करना था तो वो स्किप हो जाएगा माइंड से, तो उसकी प्रॉब्लम आज के दिन आपको ज्यादा देखने को मिलेगी। और इसी कारण आपके सीनियर्स जो हैं या फिर अगर आप फैमिली बिजनेस में हैं तो आपके जो सुपर सीनियर्स हैं उनसे कुछ ना कुछ सुनने को मिल सकता है। आपकी गलती का सामना आपको स्वयं को आज के दिन करना जरूर पड़ेगा।
यहां पर यह भी कहूंगा कि बेकार के कामों से और बेकार के लोगों से, टाइम पास वाले जो लोग हैं उनके साथ में आज के दिन अपना समय वेस्ट मत कीजिएगा। अपने कैरियर पर और कैसे आगे बढ़ना है, अच्छी कमाई करनी है, उस पर ज़्यादा फोकस करते हुए आपका दिन बीतना चाहिए। घर परिवार का सपोर्ट और ज़्यादा मिल सकता है और ज़्यादा बेहतर हो सकता है, तो इसके लिए आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यही पॉजिटिव समय जो अगर आपके लिए देखा जाए तो 20 तारीख से, 20 मार्च से वापस आपके लिए बहुत अच्छा समय शुरू हो जाएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 2। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि के लिए राशि भाव से एट्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ और अष्टक वर्ग में सिर्फ और सिर्फ 25 डॉट्स जो 33% आज के दिन सपोर्ट देने वाले हैं। ये सिचुएशन लगातार ऐसे ही आपके लिए चलने वाली है जब तक मीन राशि का चंद्रमा नहीं आता, जो है 22 तारीख को। तो यहां पर आप मान करके चलिए आज का दिन आपके लिए स्ट्रगल से भरा हुआ है। नेगेटिव कह रहा हूं, अगर नेगेटिव सुनने की आदत नहीं है तो पहले ही स्किप कर लीजिएगा, और जानना चाहते हैं कि कहां पर सावधानियां रखनी है तो फिर सुनिए। यहां पर सबसे पहले दोस्तों से और रिश्तेदारों से सपोर्ट मिल सकता है। कोई भी घर की समस्या है या फाइनेंशियल प्रॉब्लम, यहां पर पुकारने भर से आपकी मदद जरूर हो जाएगी। पर यह देखने को मिलेगा कि घर के जो बुजुर्ग हैं उनसे जो आप समर्थन चाहते थे वो नहीं मिलेगा, आपके अगेंस्ट ज्यादा खड़े रहेंगे। वहीं घर में सास बहू के बीच में हुई हुई प्रॉब्लम से आपके लिए प्रॉब्लम ज्यादा क्रिएट हो जाएंगी। जहां पर माताजी से कहीं सीधे मुंह बात नहीं होगी तो वहीं अपने लाइफ पार्टनर से भी प्रॉब्लम्स आपको फेस करने को मिलेगी, कंप्लेन पर कंप्लेन सुनने को मिलेगी। यहां पर ससुराल पक्ष से भी तनावपूर्ण संबंध हो जाएंगे, तो यह भी देखने को मिलेगा कि हेल्थ इतना ज्यादा साथ नहीं निभा रही। पर जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम है उसके लिए तो एक सीधा सा आप उपाय कर सकते हैं कि शाम के समय में खीर घर में जरूर बनवाएं और पूरे घर वाले सबसे पहले लक्ष्मी जी को चढ़ा करके फिर प्रसाद के रूप में सभी घर वाले खाएं। दूसरा, सुबह के समय में यानी कि शुक्रवार की सुबह के समय में गन्ने का रस हाथ के द्वारा आपको तुलसी के क्यारे में जरूर चढ़ाना है आज के दिन, ताकि घर के अंदर सुख समृद्धि बढ़े और जो भी मन मुटाव है वो खत्म हो। ओवरऑल दिन आपके लिए कष्टकारक जरूर है, पर सॉल्यूशन भी है जो सॉल्यूशन आपको बताया है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 6। अब बात करते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि के लिए राशि भाव से सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स। सिचुएशन बहुत पॉजिटिव बन रही है, जहां जीवन साथी का आपको साथ मिलने वाला है, तो वहीं अगर पार्टनरशिप बिजनेस करते हैं तो यहां पर भी मान के चलिए कि आपके पार्टनर के साथ में बहुत अच्छे से आपकी बातें होगी, बहुत अच्छी प्लानिंग होगी और प्लान में आपका साथ और समर्थन आपका पार्टनर जरूर करेगा।
यहीं पे फैमिली बिजनेस है तो फैमिली बिजनेस में भी मान करके चलिए कि सभी का साथ और समर्थन आपको पूरा मिलेगा। जो भी डिसीजन आप लेंगे उसकी कमान आपको स्वयं को संभालने को जरूर मिलेगी। यहीं पे सुख सुविधाओं की प्राप्ति होगी तो कमाई के साधन भी बढ़ते हुए नजर आने वाले हैं। यंगस्टर्स इस समय में खास तौर पे जो भी स्टूडेंट्स हैं अपनी पढ़ाई पर आने वाले कंपटीशन एग्जाम पर फोकस करें तो शानदार सफलता आपको मिल सकती है। ये नोट करके चलिए कि जो भी कर्क राशि का है, जो एग्जाम अभी देने वाला है, उसके लिए आज का दिन बहुत बहुत पॉजिटिव है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए सिक्स्थ हाउस का चंद्रमा है, अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट्स हैं, पर जन्म तारा का साथ है, जो ओवरऑल सिचुएशन को 80% फिर भी आपके लिए पॉजिटिव बनाता है। हेल्थ वाइज रिकवरी कहूं, फाइनेंशियल रिकवरी कहूं, घर में किसी के साथ में मनमुटाव हो गया था तो अब उसको बेहतर करने की बात करूं, सभी चीजें होंगी। और ऐसे में खास तौर पे जो भी इंसान मेकअप का काम करता है, चाहे मेकअप आर्टिस्ट है, सब आर्टिस्ट है, या फिर असिस्टेंट आर्टिस्ट है, या फिर मेकअप की दुकान चलाता है, जनरल स्टोर चलाता है, स्टैंड अप कॉमेडियन है, या तो फिर सेलिब्रिटी है, या फिर स्ट्रगलिंग एक्टर है, आप सभी के लिए आज का दिन शानदार सिद्ध होने वाला। आज का ही नहीं, 22 तारीख तक लगातार आपके लिए पॉजिटिविटी बनी हुई है। कोई भी आप ऑडिशन देने वाले हैं तो मान करके चलिए इस ऑडिशन से आपके लिए नए रास्ते जरूर खुलेंगे। वहीं पे भाग्य का साथ भी मिलेगा तो अच्छे से अपने काम को अंजाम देने की तरफ आप आगे बढ़ेंगे। यंगस्टर्स इस समय में कंपटीशन एग्जाम देने वाले हैं, जॉब इंटरव्यूज देने वाले हैं, कॉलेज सिलेक्शन कमेटी के लिए डिबेट करने वाले हैं, तो मान करके चलिए कि आपके लिए पॉजिटिव खबर बस आने ही वाली है। यहां पर येलो कलर का इस्तेमाल आपके लिए बहुत शुभ साबित होगा, तो वहीं शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर सेवन। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वाले आपके लिए राशि भाव से फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ भी है, अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन सिर्फ और सिर्फ 25% सपोर्ट की है। यहां पर परेशानियों से सामना आज के दिन करना पड़ेगा, तो वहीं अपने ख्यालों में खो करके, जिसको हम कहते हैं कि डे ड्रीमिंग करता है, दिन में सपने देखता है, ये समस्या आज के दिन देखने को मिलेगी कि काम कम है और सोच ज्यादा बड़ी है। असल में होना यह चाहिए कि सोच के साथ में आपके कर्म मैच होने चाहिए। जो सोचते हो कि उस मुकाम पे पहुंचना है तो मेहनत भी उस मुकाम के लायक होनी चाहिए, पर आज के दिन यहीं पे फेल होते हुए नजर आएंगे। मन में अशांति है तो वहीं हर चीज में डिससेटिस्फैक्शन भी है। कमाई होगी पर अपने ही स्टाफ पर, अपने ही टीम मेंबर्स पर चीखते चिल्लाते हुए नजर आने वाले हैं। घर परिवार के अंदर जाकर के अगर अपने गुस्से को काबू में रख लें तो ज्यादा बेहतर है, वरना घर परिवार वाले आपके अगेंस्ट होकर के खड़े हो सकते हैं।
इस बात का ध्यान रखते हुए पीच कलर का इस्तेमाल करिएगा, आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर रहेगा। वहीं पे शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर टू। आइए अब बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि के लिए फोर्थ हाउस का चंद्रमा है, पर आज के दिन घबराने की बात नहीं है। अधिमित्र तारा का भी साथ मिलता है, तो वहीं अष्टक वर्ग में भी अट्ठाईस डॉट्स मिलते हैं। ओवरऑल सिचुएशन अस्सी परसेंट आपके लिए सपोर्ट की है। अब इसके अंदर ज्यादा से ज्यादा जो खराबी हो सकती है वो स्वयं के अंदर इमोशंस की हो सकती है। गुस्सा बहुत ज्यादा आ रहा है, नींद पूरी नहीं हो रही, इरिटेशन ज्यादा है, तो वहीं डिससेटिस्फैक्शन है, ईर्ष्या भाव उत्पन्न हो रहा है। ये समस्याएं उभर करके सामने आएंगी। पर इसके अलावा लॉस की बात करूं, एजुकेशन में अपॉर्चुनिटी मिस करने की बात करूं, ये चीज नहीं होने वाली। बहुत अच्छी कमाई करोगे तो वहीं स्टूडेंट्स भी अपनी उम्मीद जो है वहां तक पहुंचते हुए नजर आएंगे। पर डिससेटिस्फैक्शन की जो बात हो रही है वो यहां पर उभर करके आएगी कि कमाई होने के बावजूद आपके मन मुताबिक ना हो, ये शिकायत होगी। तो अपने स्टाफ के ऊपर गुस्सा करते हुए नजर आएंगे, क्लाइंट्स जो सामने आ रहे हैं उनसे ज्यादा डिमांड करते हुए नजर आएंगे, अनएथिकल मीन्स की तरफ आप आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। इससे आपको बच करके रहना है। तो यहीं पर कोई भी गवर्नमेंट नोटिस अगर आपके पास में आ गया है तो उसका जल्द से जल्द सही लॉयर के साथ में मिलके जवाब देना जरूरी साबित होने वाला है। यहां पर जो भी यंगस्टर्स हैं जो रिलेशनशिप में हैं और इस चीज की तरफ आगे बढ़ रहे हैं कि एक क्वालिटी टाइम स्पेंड करें, उनको यहां पे बोल दूं कि अपनी रिश्ते की सीमाओं का ध्यान रखते हुए आपको आगे बढ़ने की जरूरत है। रेड कलर का अगर आज के दिन आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके लिए बहुत बेहतर सिद्ध हो सकता है। तो वहीं शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर टू। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के लिए राशि भाव से थर्ड हाउस में चंद्रमा है, तेईस डॉट अष्टक वर्ग में मिल रहे हैं, पर विपत तारा का साथ है। ओवरऑल सिचुएशन फिर भी पचहत्तर परसेंट आपके लिए आज के दिन सपोर्टिव, सॉरी पॉजिटिव है। अब विपत तारा के साथ होने के कारण ज्यादा से ज्यादा यह कह सकते हैं कि विघ्न का सहारा आपको सामना करना पड़ सकता है। जो भी काम करते हैं जो स्मूथली होते थे वो नहीं होंगे। लोग कमिटमेंट देकर के पीछे हट रहे हैं, उनको मनाना पड़ेगा। जो सामने से पैसे आने वाले थे उसके अंदर रोकथाम हो रही है तो वहां पर जाकर के बात करनी होगी। तो वहीं अपने स्टाफ के सपोर्ट के लिए उनको आज के दिन कहीं ना कहीं पे मोटिवेट करना पड़ेगा, रिवॉर्ड देने वाली सिचुएशन से उनको इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, तभी मेहनत करते हुए नजर आएंगे। तो ये सब चीजें आज के दिन देखने को मिल सकती है। हेल्थ वाइज समस्या नहीं है, पर फिर भी सही समय पर खाना ना खाने के कारण एसिडिटी की समस्या उत्पन्न हो सकती है। थोड़े पेशेंस के साथ में अगर आगे बढ़ें, अपने काम को अंजाम देते रहें, आसपास के लोगों पर फोकस ना करें, तो आज के दिन को शानदार बना सकते हैं, शानदार कमाई के साथ में वापस घर लौट सकते हैं। तो यहीं पे कोई भी नई अपॉर्चुनिटी आप चाहते थे, कैरियर में चाह रहे हैं कि कैसे आगे बढ़ूं, कोई नए चैनल की शुरुआत करने वाले हैं, तो उसके लिए भी आज के दिन आपके लिए सबसे बेस्ट बन रहा है।
शुभ रंग रहेगा आपके लिए सिल्वर कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि के लिए राशि भाव से सेकेंड हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 36 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन जो आपके लिए यहां पर बन रही है वो है 35% सपोर्ट की। असंतोष कहें, कहीं ना कहीं पे मिसकैलकुलेशन के कारण, ध्यान ना रखने के कारण, या तो फिर ये कहें कि लापरवाही के कारण फाइनेंशियल लॉस देखने को मिल सकता है। सही समय पे पेमेंट ना करने के कारण फाइन लग जाए, किसी को पेमेंट करना है और इनसफिशिएंट फंड्स होने के कारण आपको सामने वाला फाइन लगा दे या तो फिर पेनल्टी लगा दे, इन चीज़ों का सामना करना पड़ सकता है। तो यहीं पे जो वृद्ध अवस्था में है उनको अपनी आंख को आज के दिन जाकर के ज़रूर चेक कराना चाहिए अगर कोई भी समस्या उत्पन्न हो रही है तो। घर परिवार में भी रह रह करके छोटी छोटी बातों पर आज के दिन तुनक मिजाजी जिसे कहा जाता है कि तुनक जाते हैं लोग, अचानक से एक विस्फोटक रिएक्शन देते हैं फिर शांत हो जाते हैं। तो इस चीज़ का सामना आज के दिन घर के हर सदस्य के साथ में करना पड़ सकता है। तो यहीं पर चिंता बहुत ज़्यादा होगी, फाइनेंशियली चीज़ों को लेकर के चिंता बहुत ज़्यादा है। पर ये आपको बात बता दूं, जैसे ही कुंभ राशि का चंद्रमा आएगा तब सिचुएशन फिर से बेहतर होगी, पर कंप्लीट वापस जिसको हम कहते हैं कि बेटर टाइम पीरियड जो है उसके लिए आपको वृषभ राशि के चंद्रमा का इंतजार करना होगा, जो वापस आपके लिए आएगा 28 तारीख को इस महीने। तो वहां तक आपको शांति बनाए रखनी होगी। यहां पर ब्राउन कलर का अगर आप इस्तेमाल करते हैं, खाकी कलर का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए आज का दिन बेटर बन सकता है, सपोर्ट मिल सकता है और अर्थ एलिमेंट जिसे कहते हैं उसका साथ आपको मिले तो ज्यादा बेहतर रहेगा। तो यहीं पे शुभ अंक जो है वो आज रहेगा आपके लिए नंबर सेवन। अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है, साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 39 डॉट्स ओवरऑल सिचुएशन को 100% पॉजिटिव बनाते हैं। अच्छा कॉन्फिडेंस है तो वहीं अपॉर्चुनिटी सामने इन्वेस्टमेंट की बहुत अच्छी आने वाली है। चाहे दोस्त कोई लेकर के पॉलिसी आ जाए कि इसमें इन्वेस्ट कर लो, तो आज के दिन कर देनी चाहिए है। मान करके चलिएगा कि लॉन्ग टर्म में इस इन्वेस्टमेंट से आपको फायदा जरूर मिलेगा। तो वहीं लग्जरी गुड्स की प्राप्ति चाहते हैं, कार खरीदना चाहते हैं, तो उसके लिए कुछ समय आप रुक जाइए, अच्छा समय आने ही वाला है और इस समय में कोई भी आपकी जो भी काम है, जो आपका कर्म है या फिर जो भी मेहनत है वो जरूर रंग लाएगी। यहीं पे यंगस्टर्स आज के दिन दोस्ती के माहौल में ज्यादा अपने आप को रंगे हुए नजर आने वाले हैं। दोस्तों का साथ और उनका प्रेम और उनका अटेंशन आपको ज्यादा पसंद आएगा, ज्यादा भाएगा। तो वहीं पढ़ाई आपकी छूटनी नहीं चाहिए, इस चीज पर आप ध्यान दीजिएगा। अगर कोई भी कंपटीशन एग्जाम आने वाला है तो एंजॉयमेंट का समय थोड़ा बाद में पुश किया जा सकता है।
यहां पर महिलाओं के लिए खास तौर पे आज के दिन कोई भी येलो कलर की चीज लाना, चाहे गोल्ड हो या फिर साड़ी हो या फिर कोई छोटी से फूल भी अगर लेकर के आ जाए तो वो भी आपके घर के अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी जरूर बढ़ाएंगे। तो यहाँ पर बड़ी बड़ी चीजें, बड़े डिसीजंस लेने से जो आप डर रहे थे या तो फिर घर में पिताजी से अगर कोई बात करनी है उसमें डर रहे थे, तो आज का दिन है कि खुद पढ़िए, बात कर लीजिए, आपको सपोर्ट और वहीं पे प्रेम जरूर मिलेगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीच कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। आपके लिए ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा है, साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन जो आपके लिए यहां पर बन रही है that is only and only 67%। पर ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा है, लॉसेस भी देगा तो हेल्थ वाइज भी आज के दिन प्रॉब्लम्स क्रिएट जरूर करेगा। यहां पर घर की स्त्रियों से, बहन है, पत्नी है, माता जी है, बुआ जी हैं, इनसे बहुत आपको बच करके रहना है और वहीं पे इनका ध्यान भी बहुत रखना है। वहीं अगर आप स्त्री हैं जो इस एपिसोड को देख रही हैं और किचन में कुछ भी काम कर रही हैं, तो आज के दिन बहुत सोच समझ करके काम कीजिएगा। कहीं ना कहीं चोट लगना, जलना, ये वाली दुर्घटनाएं होने की संभावनाएं ज्यादा बढ़ रही हैं। आज के दिन दूसरों के साथ में बात करते समय अपना डिस्टेंस मेंटेन करते हुए चलें, अपने मन की बातें ना शेयर करें, चाहे वो घर वाले ही क्यों ना हो, तो ज्यादा बेहतर रहेगा। अपने इमोशंस को शेयर नहीं करना है। कमाई के तौर पे ये कहूंगा कि लॉसेस होने की सिचुएशन ज्यादा है, कैलकुलेटिव थिंकिंग बेहतर होनी चाहिए। और, और वहीं पे घर के कोई और सदस्य, अगर आप फैमिली बिजनेस में हैं तो अपनी जगह अपने भाई को, अपने साथ में जो है उनको किसी को प्रॉक्सी बना करके आगे बढ़ा देना ज्यादा बेहतर है, ताकि लॉसेस से आज के दिन बच जाए। वहीं कैश कैरी करके कहीं पे भी जा रहे हैं, बैंक से घर पे आ रहे हैं, बैंक से ऑफिस में जा रहे हैं, ऑफिस से घर पे जा रहे हैं, तो ये कहूंगा कि आज के दिन जो हमेशा आप रास्ता अपनाते हैं उससे अपना रास्ता आज के दिन बदल लीजिए। कोई ना कोई कुकर्मी कहें या फिर चोर कहें, वो इंतजार कर रहा है उस रास्ते पे, जो जानता है कि आप आज कैश लेकर के या पैसे लेकर के घूम रहे हैं, तो आज के दिन आपके ऊपर झपट्टा मारना, हाथापाई होना, इसकी संभावनाएं ज्यादा बढ़ जाएंगी। तो अपना रास्ता और वहीं पे अपना तरीका दोनों ही बदलने की जरूरत है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि के लिए राशि भाव से इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन जो आज आपके लिए बन रही है वो है 67% सपोर्ट की। अब सबसे पहले यहाँ पे खुशखबरी आपको देता हूं, जो भी कंपटीशन एग्जाम फाइट करने वाला है, कंपटीशन कोई भी चीज करने वाला है, कॉम्पिटिटिव एज चाहता है अपने कॉम्पिटिटर से, तो आज के दिन ये संभव है। बहुत लकी दिन है।
तो यहीं अपने शत्रुओं पर कंट्रोल पा लेना, उनको साइड में कर लेना, उनको मजा चखा देना, चारों खाने चित कर देना, ये सभी जो चीजें हैं ये आज के दिन मुमकिन जरूर होंगी। तो यहीं पर जो भी बिजनेस करने वाला है, क्रेडिट का काम करने वाला है, उनके लिए शानदार दिन है। अच्छा कलेक्शन करने को मिलेगा, तो वहीं पे अच्छी कमाई आज के दिन आपके लिए होने वाली है। यहां पर कोई भी नया बिजनेस डालने वाले हो, नया शोरूम डालने वाले हो, उसके लिए इंतजार कर रहे हो, तो उसकी प्लानिंग जो है वो आपकी आज के दिन जरूर सक्सेसफुल सिद्ध होगी। तो यहीं यंगस्टर्स के लिए विवाह संबंधित बातों का आज के दिन आगे बढ़ना, विवाह संबंध तय होना, या तो फिर ऐसी किसी भी जो रिश्ते में बंधने की बात है, इसकी तरफ आपके कदम आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। घर का माहौल बहुत पॉजिटिव होता हुआ नजर आएगा, तो इस तरफ आपका ध्यान जरूर रहना चाहिए। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि नवरात्रि व्रत क्या है और इसको कैसे करना चाहिए। तो ध्यान से सुनिए। वेद बोधित अग्निहोत्रादि कर्म शस्त्र विहित नियम आदि, मतलब साधारण और असाधारण धर्म को ही व्रत कहते हैं। और ज्यादा सरलता से जिस कर्म द्वारा ईश्वर का सानिध्य होता है वो व्रत है। अब उपवास जो आप कहते हैं ये और कुछ नहीं, व्रत का ही पर्याय है। साधना क्या है? साधना शब्द साध धातु से बना है, जिसका अर्थ है प्रयत्न करना, अभ्यास करना। मतलब साधना वो है जिससे अभिष्ट फल की प्राप्ति हो। ये शक्ति और महाशक्ति की प्राप्ति का साधन है और साधक वो है जो साधना और अभ्यास करता है, यानी कि स्टूडेंट जो एजुकेशन प्राप्त करता है उसे स्टूडेंट कहते हैं, तो वहीं साधना जो करता है उसे साधक कहते हैं। साध्य वो है जो साधना द्वारा प्राप्त होता है और सिद्धि का अर्थ है शक्ति और कंप्लीशन, पूर्णता। अब साधना में पूजा स्थान कैसा हो? तो नवरात्रि आ रही है, आप में से कई लोग दुर्गा पूजा करना चाहेंगे, साधना करना चाहेंगे, तो अपनी समस्याओं का समाधान प्राप्त करना चाहेंगे। दुर्गा पूजा के लिए घर में ही एकांत कमरे में लकड़ी की चौकी पर लाल रेशमी आसन बिछा करके यंत्र और मूर्ति प्रतिष्ठित करके पूजा स्थान बना लेना चाहिए। और इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए है कि पूजा कक्ष साफ और सुथरा हो, प्रदूषण रहित हो, शोरगुल से दूर हो और किचन से और शयन कक्ष से अलग हो, ताकि साधना में किसी प्रकार का व्यवधान ना आ पाए।
अब दूसरी बात आती है कि जब जाप करेंगे, जप करेंगे, कोई भी उपासना करेंगे तो उसमें माला कैसी हो। शिव और शक्ति की उपासना के लिए रुद्राक्ष की माला का प्रयोग करना चाहिए। ये पूर्ण माला आप देखेंगे तो 108 दानों की हो सकती है, लेकिन 54 दाने या 27 दानों की भी माला का आप प्रयोग कर सकते हैं, इसमें मना ही नहीं है। इस बात का आप ध्यान रखें। अब बात आती है जो आप पूजा करने वाले हैं आपका आसन कैसा हो। तो दुर्गा माता की साधना के लिए लाल आसन का प्रयोग करना चाहिए। लाल रंग का ऊनी आसन हो तो और भी ज्यादा बेहतर है। और साधना के बाद में आसन को प्रणाम करके उसे लपेट करके सुरक्षित ऊपर रखना चाहिए है, ना कि जमीन पर ही रख के उसके ऊपर पैंद रोंदते हुए आपको आगे बढ़े, ये नहीं करना। फिर बात आती है वेशभूषा की। जो साधना करने वाला है ये उसके लिए ज्यादा जरूरी है। आप कोई भी कपड़े पहन करके बैठ सकते हैं अगर साधारण पूजा कर रहे हैं, पर जिस समय आप आसन पर बैठ करके पूजना साधना करेंगे तो उस समय में आपको लाल धोती, जिसको हम पीतांबर कहते हैं, या तो फिर लाल अंगोछा, यदि सर्दी हो तो लाल कंबल का शॉल आप ओढ़ सकते हैं, पर अभी तो गर्मियों का समय है तो ऐसे में लाल अंगोछा और लाल पीतांबर ये आपको जरूर पहनना है। अब आती है बात साधना के लिए सामग्री की। तो आप सभी जानते हैं कि 22 तारीख से नवरात्रि शुरू होगी, तो ऐसे में 22 तारीख को जो आप पूजा करना शुरू करेंगे, जो भी साधना करना शुरू करेंगे, तो उसके लिए जानकारी आपको अभी दे रहा हूं। इस सामान को इकट्ठा कर लीजिए समय रहते हुए। तो साधना की सामग्री, सबसे पहले आपको पूजा के बर्तन चाहिए होंगे, उसके बाद में धूप बत्ती चाहिए होगी, फिर आरती, दुर्गा सप्तशती की पुस्तक, कपूर, रुई, दीपक और मिट्टी का कुल्हड़ या तो फिर कलश, और इसी के साथ में तांबे का कलश अलग से, नारियल, माचिस, पंचमेवा, पंच पल्लव यानी कि आम, जामुन, पाकर, पीपल और बट, ये पुष्प और माला, गुड़हल के पुष्प जिसे जवा या तो फिर जवा पुष्प कहते हैं, देवी को विशेष रूप से प्रिय हैं, तो ये जरूर आप लेके आ जाइए। लाल कनेर भी प्रिय हैं तो ये भी ला दीजिए, और साथ ही साथ कमल पुष्प अगर मिले तो सबसे बेहतर, ये तो जरूर लेकर के आइए। अब बात आती है नियम क्या है, क्योंकि कोई भी साधना करते समय नियमों का पालन सबसे ज्यादा जरूरी है। तो सबसे पहले ब्रह्मचर्य का पालन करना है, पवित्र रहना है, भूमि शयन करना है, शौच के बाद स्नान करके वस्त्र बदलने की आवश्यकता जरूर होगी। मूत्र त्याग के बाद में हाथ पैर धोना आवश्यक है, और कुछ भी खाने के बाद में मुंह साफ करके जाप के लिए बैठना जरूरी है। आसन पर बैठ करके आपको कुछ भी नहीं खाना चाहिए है, यहां तक कि जल का भी सेवन नहीं करना चाहिए।
रजस्वला स्त्री का पूजा कक्ष में आना, स्पर्श, उसके हाथ से सामग्री लेना वर्जित है। वहीं पे व्रत में दूध, फल या तो फिर फलों का रस आप ले सकते हैं, पर अन्न का सेवन नहीं कर सकते। अब बात आती है पूजा की, नवरात्रि स्थापना पूजा की, तो स्थापना के दिन शुभ मुहूर्त में दुर्गा पूजन करना शुरू करना चाहिए। वहीं स्थापना के दिन पूजा स्थान पर कलश स्थापना भी किया जाना जरूरी है। अगर आप विधिवत कर सकते हैं तो आपको कलश स्थापना जरूर करना चाहिए और चाहे तो किसी विद्वान से, पूजन से, पंडित से आप करवा सकते हैं। अब बात आती है अखंड दीप स्थापना की, तो पूजा स्थान पर देवी की दाहिनी ओर अखंड दीपक स्थापित करना चाहिए। अखंड दीपक वो होता है जो कभी बुझे नहीं, तो नवरात्रि के 9 दिनों में ये दीपक जो है आपका, ये बुझना नहीं चाहिए। वहीं दीपक स्थापित करते समय पूर्णतः आपको सावधानी रखने की जरूरत है। फिर बात आती है हर रोज पूजन की, तो अब दुर्गा सप्तशती का पाठ करना यहां पर हर रोज, अगर पूरी पुस्तक पढ़ सकते हैं तो बेहतर है, नहीं तो रोज एक या दो अध्याय पढ़ करके पुस्तक को 9 दिन में आपको पूरी करनी है। नवरात्रि व्रत और उपासना के बाद में अष्टमी की रात्रि को या नवमी के दिन हवन कुंड बना करके हवन करना जरूरी है। यदि आप विवाहित हो तो पति पत्नी साथ साथ में हवन जरूर करें। और वहीं पर पूजा के अंतिम दिन लक्ष्मी, कुबेर और इष्ट देवी के अतिरिक्त अन्य देवी देवताओं को अपने अपने स्थान पर गमन करने की प्रार्थना करनी है। और नवरात्रि की समाप्ति पर व्रत रखने वाले लोग अन्न ग्रहण करेंगे और यही वास्तव में व्रत का पारण कहलाएगा। आपको इतनी जल्दी यानी कि 17 तारीख को ही 5 दिन पहले ही बताने का उद्देश्य इतना सा है कि अंतिम दिन बताऊंगा तो भूल जाओगे, सामग्री जो लानी चाहिए पूजा के लिए वो नहीं आ पाएगी। तो ऐसे में पहले ही बता देना इस उद्देश्य के साथ में कि ये नवरात्रि आपकी खास हो, जो आपकी मनोकामना है वो आपकी पूर्ण हो, जो भी साधना आप करने वाले हैं वो आपकी साधना संपन्न हो, सफल हो। इस उद्देश्य के साथ में आज के दिन आपको ये सभी जानकारी दे रहा हूं। हमेशा की तरह यही प्रार्थना करूंगा कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।